Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं फिर से लेकर आई हूँ candle wax Reading. और इस रीडिंग का जो टॉपिक है वो है कि आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है। अभी चेक करेंगे हम क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, उनके दिलो दिमाग में। और फ्रेंड्स, ये एक generalreading है। generalreading है तो हो सकता है कि कुछ बातें रेजोनेट ना करें, और जेंडर फ्री रीडिंग है तो मेल फीमेल सभी के लिए है, और timelessreading है तो आप जब देखेंगे तब आपसे रेजोनेट करेगी। तो ओपन माइंड होकर देखिएगा रीडिंग को, एंजॉय कीजिएगा। तो शुरू करते हैं रीडिंग को। उससे पहले हमारा ritual. Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe. Please मुझे गाइड करें, प्लीज़ मुझे बताएँ कि हमारे जो भी व्यूअर्स यहाँ पर हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, उनके पर्सन की अभी करंट एनर्जी क्या बनी हुई है हमारे व्यूअर्स के लिए, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, क्या सोच रहे हैं वो। Thank you, thank you so much, thank you मेरे सभी असेंडेड मास्टर्स को, thank you so much. Please मुझे गाइड करें, थैंक यू। तो फ्रेंड्स, अभी आपके पर्सन की जो करंट एनर्जी है वो दो तरफा चल रही है, दो राह पर खड़े हुए हैं, वो दुविधा में हैं, इनडिसाइसिव मोड में हैं कि क्या करें क्या नहीं करना चाहिए। हो सकता है कि हमारे कुछ व्यूअर्स ने उनसे बात करने की कोशिश की हो, या हो सकता है कि उन्होंने हमारे व्यूअर्स से बात करने की कोशिश की हो, मैसेज किया हो, टेक्स्ट किया हो। तो वो अभी सोच में है कि आखिर मुझे क्या आगे करना चाहिए, क्या मुझे इस रिलेशनशिप के लिए स्टैंड लेना चाहिए, क्या मैं बेटर पर्सन हूँ सामने वाले के लिए, या वो सामने वाला पर्सन बेटर है मेरे लिए। इस तरह की उनकी सोच चल रही है। बार-बार वो रिमाइंड कर रहे हैं उन सब पुरानी बातों को जो आपके साथ हुए हैं, उनके आर्ग्यूमेंट्स, आपकी जो हॉट टॉक्स हुई हैं उनके साथ, जो गहमा गहमी हुई है, वो सारी चीज़ें बार बार उनके माइंड में आ रही हैं और अनजाने ही वो फिर से उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहे हैं, क्योंकि उनको शायद यूनिवर्सल लॉ के बारे में पता नहीं है कि आप जिस चीज़ को जितना अधिक सोचेंगे उतना अधिक उसी को अट्रैक्ट करेंगे। तो अभी वो अनजाने में ही आपके साथ वही सब चीज़ें मैनिफेस्ट कर रहे हैं। वो आपके पास आना भी चाहते हैं, आना भी चाहते हैं, लेकिन चाहते हैं कि पहल आप करो, आप अपनी तरफ से उनको अप्रोच करो, आप उनको हाय हेलो सेंड करो, इस तरह की उनकी एनर्जी बनी हुई है। लेकिन उनको अपनी इस शैडो साइड को छोड़ना पड़ेगा, उनको इस एनर्जी से बाहर निकलना पड़ेगा जिस एनर्जी में वो हैं कि सामने वाला पर्सन पहल करे, तो इससे उनको बाहर निकलना पड़ेगा। उनको खुद से अपने आप को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, अपने दिल की बात आपको बतानी पड़ेगी। ये डिवाइन की मर्जी है, ये यूनिवर्सल लॉ है, यूनिवर्स ये चाहती है कि वो खुद से आकर आपके आगे अपनी सारी बात कहें, अपना दिल खोल कर रखें। ऐसा यूनिवर्स उनसे अभी रिक्वायर कर रही है। कभी-कभी उनके माइंड में ये भी बातें आती हैं कि ये सब व्यर्थ की चीज़ें हैं, इश्क प्यार मोहब्बत कुछ भी नहीं होता है, सब व्यर्थ है, इसमें पेन मिलता है, दर्द मिलता है। लेकिन जब उनको थ्री डी वर्ल्ड से, जब उनको अपने आसपास के लोगों से, अपनी फैमिली के मेंबर्स से जब उनको पेन दिया जाता है, तब वो फिर आपके लिए बहुत ज़्यादा क्रेविंग फील करते हैं, बहुत ज़्यादा आपको मिस करते हैं, बहुत ज़्यादा उनकी इच्छा होती है कि वो आके आपसे मिलें, आपसे बात करें, आपसे माफ़ी मांगें और इस रिश्ते को बेटर बनाएं। ऐसा वो फील कर रहे हैं करंट में। वो कोशिश बहुत करते हैं कि उनकी फैमिली में किसी के साथ कोई भी आर्ग्यूमेंट ना हो, बट उनकी फैमिली मेम्बर्स को उनसे बहुत बहुत अपेक्षाएँ हैं, बहुत उनकी डिज़ायर्स हैं उनसे। तो जब वो पूरी नहीं होती हैं, जब वो फुलफ़िल नहीं होती हैं, तो कहीं ना कहीं फैमिली की तो ओर से उनको थोड़ा सा पिंच किया जाता है और जब वो फैमिली उनको पिंच करती है तब फिर वो आपको मिस करते हैं। चाहते बहुत हैं कि चीज़ें क्लियर हों आपके साथ, सॉर्ट आउट हों और हंसी खुशी वाला टाइम फिर से स्पेंड करें आप दोनों एक साथ। बट जो चीज़ें उनको रोक लेती हैं वो यही हैं कि उनको लगता है कि फिर से आप लोगों में आर्ग्यूमेंट्स होंगे, फिर से आप लोगों में फ़ाइट होगी, फिर से आप उन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड हो जाओगी या हो जाओगे और उनको बार-बार कॉल, मैसेज, करके आप बात करने का ट्राई करोगे, ये सब चीज़ें उनको अभी थोड़ा सा परेशानियों में डाल सकती हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके फैमिली मेंबर्स भी उनको बहुत पिन करते हैं, बहुत उनको अपनी ख्वाहिशों के लिए बोला जाता है कि आपने ये वर्क बोला, ये नहीं किया, वो वर्क कहा, वो नहीं किया। और फैमिली में उनके कुछ कर्मा हैं अभी जो उनको डील करने हैं। उनको ये समझ में आ रहा है कि आप उनकी लाइफ का एक मिसिंग पार्ट हो, आपके अलावा उनको कोई और वो हैप्पीनेस दे ही नहीं सकता। वो आत्मा की संतुष्टि, आत्मा की खुशी उनको कोई नहीं दे सकता। वो कोई कितना भी करीबी दोस्त हो उनका, कितना भी करीबी रिश्तेदार हो, आपसे जो उनको फुलफिलमेंट मिलती है, आपसे जो उनको सोल सेटिस्फेक्शन मिलता है, वो उनको कहीं और नहीं मिलता। इसलिए वो जब भी दुनिया से कटते हैं, हर जगह से ठोकर खाकर वो आपके पास ही आते हैं। और अब इन चीज़ों से वो काफ़ी परेशान भी हो चुके हैं। उनको ये लगता है कि अगर मैंने इन सब चीज़ों से लेसन नहीं लिया तो मैं बार-बार एक लूप में घूमता रहूँगा या घूमती रहूँगी। ऐसी उनकी एनर्जी बनी हुई है। उनको लगता है कि मुझे जल्द से जल्द कुछ एक्शन लेना चाहिए अपने पार्टनर के लिए, अपने लिए, वरना वो इसी लूप में घूमते रहेंगे, उनको ठोकरें मिलती रहेंगी और वो आपको इग्नोर करते रहेंगे और दूसरों से ठोकरें खाते रहेंगे, ऐसा वो सोच रहे हैं। ये उनकी करंट एनर्जी है। वो ये चाहते हैं कि वो सभी चीज़ें सही से करें। फैमिली के प्रति उनके जो कर्तव्य हैं, बेशक वो उनके कार्मिक हैं, कुछ भी हैं, लेकिन उनके प्रति जो उनके कर्तव्य हैं थ्री डी में वो पूरा करना चाहते हैं। आपके प्रति जो कर्तव्य हैं उनके फाइव डी में वो पूरे करना चाहते हैं और आपके साथ थ्री डी में भी एक सामंजस्य बिठाना चाहते हैं, एक बैलेंस बिठाना चाहते हैं या चाहती हैं, जिससे कि आप लोगों में फिर फाइट ना हो, आप लोगों में आर्गूमेंट ना हो और अपने सुख और दुख आप दोनों एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें, एक दूसरे से बांट सकें, एक दूसरे को समझ सकें। तो ऐसी उनकी अभी करंट एनर्जी बनी हुई है आपके लिए। अपने आप को बहुत बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी हद तक अपने आप को वो बेटर बना चुके हैं। जो पहले की उनकी एक एनर्जी रहती थी, एक इनमेच्योर वाली एनर्जी, वो अब काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो चुकी है। काफ़ी मैच्योर हो चुके हैं, काफ़ी डीप लेवल पर सोच रहे हैं आपके लिए और बहुत जल्द कुछ ना कुछ चेंज ज़रूर आएगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ तब तक। फ्रेंड्स, ये थी आपके पर्सन की करंट एनर्जी। अब कुछ उनकी ओर से मैसेजेस देख लेते हैं कि वो क्या चैनल मैसेजेस देना चाहते हैं आप सभी को, हमारे व्यूअर्स को।
तो आज हम ये वाले मैसेजेस ट्राई करेंगे, इनसे देखते हैं कि क्या मैसेज निकल कर आते हैं। Please God, please angels, please universe मुझे गाइड करें। प्लीज़ बताएं हमारे जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके पर्सन उनको क्या चैनल मैसेज देना चाहते हैं। Thank you. Okay, तो जो सबसे पहला मैसेज है डियर फ्रेंड्स, वो बहुत ही अच्छा मैसेज है और ये मैसेज है प्रेम का अनुभव ही गॉड का प्रमाण है। उनको ये एहसास है कि आपके साथ उनको जो प्रेम है और जो ये अनुभव कर रहे हैं प्रेम को, ये गॉड का प्रमाण है। उनको ये महसूस होने लगा है कि ईश्वर प्रेम का दूसरा नाम है। You hold the key of my heart, तो आपसे कह रहे हैं या कह रही हैं कि आपने उनके दिल की चाबी अपने पास छुपा कर रखी है और उनका दिल बिल्कुल लॉक है, किसी और के लिए ओपन नहीं हो सकता है। अगला है ये सॉन्ग है, दिल में हो तुम, आंखों में तुम, बोलो तुम्हें कैसे चाहूँ, सुनिएगा। अगला मैसेज है I am lost without you. तो हो सकता है कि आपके बिना अभी उनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा हो, अपने आप को बहुत लोनली फील करते हो, लॉस्ट फील करते हो और किसी काम में मन नहीं लगता हो उनका, ऐसा हो सकता है। अगला है there is no other woman in the world like you. तो आपसे कह रहे हैं कि इस दुनिया में दूसरी और कोई भी औरत नहीं है आपके जैसी, या कोई भी लड़की नहीं है आपके जैसी। आप वन एंड ओनली हो उनके लिए, या अगर आप मेल हो तो आप वन एंड ओनली हो आप अपनी फीमेल पार्टनर के लिए। Thank you for forgiving me. तो आपसे कह रहे हैं कि thank you, तुमने मुझे माफ़ कर दिया है, तुम एक बिग हार्ट रखती हो या रखते हो, तुमने मुझे माफ़ कर दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। I need you by my side. तो आपसे कह रहे हैं कि आप बेशक उनको नहीं चाहते हो, लेकिन वो आपको चाहते हैं और वो कह रहे हैं आपसे कि मैं तुम्हें अपनी तरफ से चाहता हूँ, तुम्हारे मन में क्या चल रहा है, तुम क्या चाहती हो नहीं पता, या तुम क्या चाहते हो नहीं पता, लेकिन मैं अपनी ओर से चाहती हूँ या चाहता हूँ, ऐसा आपके पर्सन आपको बोल रहे हैं।
Don't compare your past with your present. तो आपसे कह रहे हैं या कह रही हैं कि अपने पास्ट को अपने प्रेजेंट से कंपेयर मत करो। जो पास्ट में जो बुराइयां थीं, जो प्रॉब्लम्स थीं, जो ऑब्स्टिकल्स थे आपकी लाइफ में, धीरे धीरे वो जा चुके हैं और हमारे बीच जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो ख़त्म हो चुकी है। तो अपने प्रेजेंट को कभी भी अपने पास्ट से कंपेयर मत करना। आप अगर सोचो कि पास्ट में हमारे झगड़े होते थे, हमारे बीच बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स होते थे, हम एक दूसरे से दूर रहते थे, हम एक दूसरे को मैसेज सेंड करने में पहले आप पहले आप करते थे, तो वो सब चीज़ें नहीं होंगी। अब आप दोनों ही एक मैच्योर लेवल पर हो। मैसेज कोई भी करे, किधर से भी करे, दोनों का ही उसमें भला है। दोनों ही एक दूसरे के लिए बने हैं, दोनों एक दूसरे से अलग नहीं हैं। I love the way you make me feel. तो आपसे कह रहे हैं कि मैं बहुत लव करता हूँ जिस तरीके से तुम मुझको फील कराती हो, जिस तरीके से तुम्हारा टच है, जिस तरीके से तुम्हारा बात करने का तरीका है, जिस तरीके से तुम मुझे पैम्पर करती हो, उन सब चीज़ों को बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं। अगला है be aware of his her feeling. तो आपसे कह रहे हैं कि सावधान रहो, सामने वाला पर्सन अगर आप किसी के साथ फ्रेंडशिप में नई नई फ्रेंडशिप कर रही हो या कर रहे हो, या आपको पता नहीं है उस पर्सन के बारे में कि वो इंसान कैसा है और आपके पर्सन को मालूम है अगर, तो वो कह रहे हैं कि अवेयर रहिएगा। जो भी पर्सन आपसे फ्रेंडशिप कर रहा है, अच्छा बन के आपसे घुलने मिलने की कोशिश कर रहा है, उसकी फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, कहीं वो लस्ट तो नहीं रखता है आपके प्रति, या उसके मन में आपके प्रति कोई और दुर्भावना तो नहीं है। तो प्लीज़ अवेयर रहिए कि वो आपके प्रति मन में क्या धारणा बना के रखा है, आपके लिए क्या फील करता है, क्या सोच रहा है, इसके लिए अवेयर रहिएगा। You fill my heart with love and joy. तो आपसे कह रहे हैं कि तुमने मेरे हार्ट को, मेरे दिल को लव से और जॉय से, खुशियों से भर दिया है। अगला है आई ड्रीम ऑफ यू. तो आपके सपने देखते हैं, या तो दिन में देखते हैं या फिर उनको डिवाइन की ओर से सपने आते होंगे तो रात में वो आपके सपने भी देखते हैं, सपने में आपसे बात करते हैं। You are an angel from God. तो आपसे कह रहे हैं कि आप एक एंजल हो जो गॉड की तरफ से अर्थ पर भेजी गई हो। तो फ्रेंड्स, ये थे मैसेजेस आपके पर्सन की ओर से।
आई होप कि आपने एंजॉय किया हो Reading को, Reading आपको अच्छी लगी हो। Reading पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं, पहली बार वीडियोस को देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूं आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशंस पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ बने रहने के लिए, मुझसे जुड़ने के लिए और इस सोल फैमिली को ग्रो करने के लिए। थैंक यू सो मच अपना कीमती समय देने के लिए। Thank you so much for watching.